नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बढ़िया सा बहुत ही टेस्टी moong dal का halwa। अब moong dal का halwa इतना आसानी से घर पर बन जाता है ना, जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तो आप ये हलवा बना सकते हैं। और इसके लिए यहाँ पर मैंने मूंग दाल ले ली थी, इसे मैंने भिगो कर रख दिया था। और ये मूंग दाल अच्छे से भिगोने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हो गई है। इसका पानी निकाल लेना है और इसे मिक्सर जार में डाल देना है और इसे ढककर दरदरा पीसना है। अब जो हलवा है ना वो दरदरा पीसा हुआ दाल का ही अच्छा लगता है, तो इसे दरदरा पीस लिया है। अब गैस को ऑन कर लिया, एक बर्तन रख देंगे और इसमें हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने ये वाली कटोरी से मीडियम साइज़ की जो स्टील की कटोरी आती है ना, इससे मैंने तीन कटोरी इसके अंदर पानी डाला है और एक कटोरी चीनी डाल दी है। और थोड़ी सी हम इसके अंदर डालेंगे ये केसर और थोड़ा सा food colour, orange food colour अच्छे से मिलाते हुए चीनी पिघल जाए तब तक तब तक इसे हमें पकाना है। जब तक ये पक रहा है दूसरी साइड ना मैंने कढ़ाई के अंदर डाल दिया है आधा कप घी, यानी कि आधी कटोरी घी। एक ही कटोरी से मैंने आपको सारी नाप बताई है। घी जैसे ही गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मच सूजी, बारीक वाली या मोटी वाली जो आपके पास है, और एक बड़ा चम्मच बेसन, और इसे धीमी आंच पर अच्छे से दो से तीन मिनट भूनें। तो ध्यान रखिएगा आंच बिल्कुल धीमी होनी चाहिए, नहीं तो ये जल जाएगा और इसका स्वाद बिगड़ जाएगा। अच्छे से धीमी आंच पर भून लिया। अब इसके अंदर हम डालेंगे ये दरदरी पीसी हुई मूंग दाल और लगातार चलाते हुए इसे भी हम भूनेंगे। तो लगातार चलाते जाए और इसे भूनते जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से पिघल गई है। तो बस ये चीनी वाला पानी इसके अंदर हमें डाल देना है। लगातार चलाते हुए इसे हमें तकरीबन चार से पाँच मिनट तक पकाना है। तो अच्छे से पहले दाल को भून लीजिएगा, उसके बाद ही ये चीनी वाला पानी डालना है और थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल देंगे और इसे और अच्छे से पकाएंगे। अभी ये पकना बाकी है। और दूसरी साइड ना मैंने एक तड़का पैन में डाल दिया है एक बड़ा चम्मच घी। जैसे ही गर्म हो जाए तो इसके अंदर मैंने डाल दिए काजू, बादाम और किशमिश। किशमिश फूल जाए तब तक सबको अच्छे से भूनना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हलवा भी अच्छे से भून गया है। तो ये घी के साथ ही सारे ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और अच्छे से और एक से दो मिनट तक इसे हम भूनेंगे। और ये moong dal का halwa बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से भुनकर तैयार है। और लीजिए ये बढ़िया सा moong dal का halwa तैयार है, बहुत ही टेस्टी। ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.